आजादी से पहले अपनी सत्ता कायम रखने के लिए अंग्रेजों ने भी आज ही की तरह भारत को कई जातियों, धर्मों, वर्गों, क्षेत्रों में बाट रखा था कॉंग्रेस अंग्रेजों की इस बाटों और राजकरों की मीती को बखू भी जान रही थी इसलिए कॉंग्रेस ने महसूस किया कि अगर भारतियों को जल्धी एकता के सूत्र में नहीं पिरोया गया, तो आजादी की लड़ाई कमजोर पड़ सकती है रह्मतुल्ला सयानी की अध्यक्षता में 1896 का कलकत्ता अधिवेशन इस दिशा में महत्वपून पड़ाव साबित हुआ इसी अधिवेशन में पहली बार बंकेम चंद्र चाटोपाध्याय द्वारा लिखे गए बंदे मात्रम को अपनी आवाज देकर गुरुदेव रविंद्रनाथ टेगोर ने आजादी की लड़ाई में जोश भर दिया बंदे मात्रम से माता की वंदना करने का अर्थ निकलता है और उस दोर में भारत माता की आजादी और वंदना ही हर भारतवासी का लक्षे बना हुआ था आंदोलन की विभिन रैलियों में जोश भरने के लिए गाय जाने वाले इस गीत की लोकप्रियता से भय अक्रांथ होकर प्रिटिश सरकार ने इस पर प्रतिबंध लगाने की तयारी कर ली तो आवाजे आज ही नहीं दबाई जा रही हैं बलकि अंग्रेज भी यही कर रहे थे इसके बाद तो न केवल 1896 बलकि कॉंग्रेस के अलग-अलग अधिवेशनों में बंदे मातरम की गूंच सुनाई देने लगी यह गूंच ब्रिटिश हकूमत की नीव को हिला रही थी क्यूंकि लालाज पत्राय की पत्रिका का नाम वंदे मातरम आजादी की बलिवेदी पर चर्णे वाले शहीत क्रांतिकारियों के आखरी शब्द वंदे मातरम भीकाजी कामा ने जर्मनी में तिरंगा फेहराया तो उसमें वंदे मातरम पंडित रामप्रसाद बिस्मिल की पुस्तक क्रांती गी तांजली में वंदे मातरम भारत की आबो हवा वंदे मातरम से महकुठी यही कारण है कि आगे चलकर 1937 में पंडित नहरू, मौलाना आजाद, सुभाज चंद्र बोस, रविंद्रनाथ टिगोर और आचारे देव की कमिटी ने वंदे मातरम को राश्ट्रगीत के रूप में गाने का निर्णय लिया वंदे मातरम को आधार बना कर तब ब्रिटिश हुकूमत ने देश को धारमेक रूप से बाटने का प्रयास किया था और आज भी वही प्रयास चारी है मगर देश न तब बटा था और नहीं अब बटेगा जैहिंद